अगर आपकी भी चिकन, मछली या फिर पनीर टेस्टी नहीं बनती है ना तो इस वीडियो को पूरा देखिए। तीनों रेसिपी को मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया है, जिसे आप पार्टी में, मेहमान के आगे या फिर कभी भी स्पेशल कुछ खाना हो तो ये बना सकते हैं।
बदलते मौसम के साथ आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी रेहू की मछली, जिसे मैंने बनाया है पीले सरसों और धनिया पत्ती की टहनियों का इस्तेमाल करके। कैसे इस मछली को बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके से बनाया है, जिसकी ग्रेवी बिल्कुल ही टेस्टी होगी और जो मछली का जो टेस्ट होगा ना, बिल्कुल ही अलग होने वाला है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो सबसे पहले आपको मछली लेने हैं। तो ये देखिए, रेहू के मछली मैंने अच्छी तरह से कट कर ली है। अगर मछली बनाते समय आपके मुँह में छींटे आते हैं ना, तो जितने भी इसके ऊपर वाले पंख हैं ना, अच्छी तरह से साफ करना पड़ेगा। ये देखिए, जैसे मैं कर रही हूँ ना, छोटे छोटे पंख होते हैं, इसे अच्छी तरह से आपके जो चोइयाँ कहते हैं उसे आपको निकाल लेने पड़ेंगे और अच्छी तरह से साफ कर लेना पड़ेगा। दो पानी से अच्छी तरह से धो देना है। उसके बाद जितने भी एक्स्ट्रा पानी है सभी को हटा देने हैं। स्वाद अनुसार नमक डालना है और हल्दी आपको डाल देनी है। लगभग डेढ़ चम्मच के करीब मीडियम चम्मच का इस्तेमाल किया है और उसमें आपको हल्दी डाल देनी है, नमक डाल देनी है और कम से कम इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है। अब चलिए मैं इसकी मसाला बना लेती हूँ कच्चे वाले, जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। तो सबसे पहले आपको धनिया पत्ते की टहनी का इस्तेमाल करने वाले हैं, जिससे जो इसकी ग्रेवी बनेगी ना, बहुत ही टेस्टी बनती है। कई बार आपने धनिया पत्ती इस्तेमाल किए होंगे, लेकिन अगर उसके टहनी इस्तेमाल नहीं किए हैं तो इसके टहनी का आपको इस्तेमाल करना है, बहुत ही टेस्टी वाली रेसिपी बनती है। तो सबसे पहले मैंने अच्छी तरह से इसे धो के साफ कर लिया था और ये जितने भी जड़ वगैरह में मिट्टी वगैरह लगे थे सारे हटा दिए हैं। जड़ को सिर्फ छोड़ना है और जो इसकी टहनी है उसी को लेना है। इसी में इसका पूरा टेस्ट आता है, धनिया पत्ती का जो फ्लेवर है ना, पूरा इसी में आ जाने वाला है। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं सात से आठ बंच मैंने लिए हैं धनिया पत्ती के टहनी का और उसमें और भी टेस्टी बनाने के लिए मैंने डाल दिया है दो चम्मच। ये देखिए, दो चम्मच मैंने डाल दिए हैं पीले वाले सरसों। एक किलो मछली है तो आधा किलो मैं इसमें ग्रेवी बनाने वाली हूँ और आधा किलो इसी तरह फ्राई वाले रखने वाली हूँ। तो दो मैंने डाल दिए हैं हरी मिर्च और दो मैंने डाल दिए हैं टमाटर। ये देखिए, आधा किलो मछली में दो टमाटर कम से कम जाएंगे ही। आपको दो टमाटर लेने हैं और अच्छी तरह से यूज करना है। अगर आपकी मछली की क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप टमाटर की मात्रा बढ़ा सकते हैं। तो ये देखिए, सभी चीज़ों को मैंने डाल दिया है। टेस्ट बढ़ाने के लिए और मसाले को अच्छा सा टेस्ट लाने के लिए मैंने डाल दिया एक चम्मच जीरा, थोड़ा सा एक चम्मच के करीब मैंने धनिया भी डाल दिया है। वैसे सरसों डाले हैं, अगर धनिया नहीं भी डालेंगे तो भी कोई बात नहीं है। ये देखिए, पीसे वाले लहसुन थे तो दो से तीन चम्मच मैंने लहसुन का यूज किया है और तीन से चार कली मैंने एक्स्ट्रा डाल दी है लहसुन की। उसके बाद आपको क्या करना है, अच्छी तरह से मसाले को डाल के पीस लेना है। पानी वगैरह बहुत ही कम डालना है और बिल्कुल गाढ़ी सी पेस्ट बना लेने हैं। उसके बाद क्या करना है, ये देखिए दस मिनट हो चुके हैं। उसके बाद मैंने थोड़ा सा धनिया का पाउडर डाला है, थोड़ा सा मैंने मिर्ची का पाउडर डाला है, थोड़ा सा मैंने जीरे का पाउडर डाला है। उसके बाद मैंने डाल दिया है जो पेस्ट अभी पीसे थे ना मसाले वाले, मैंने उसे मिला दिया है और अच्छी तरह से इसे कोट कर देना। बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। कई बार आपने मछली की रेसिपी बनाई होगी, नमक हल्दी मिक्स करके इसकी फ्राई किए होंगे, नहीं आए तो फिर आप सूखे मसाले में भी फ्राई किए होंगे जैसे मैंने डाला है। लेकिन अगर आप थोड़े से ये कच्चे वाले मसाले डाल के फ्राई करेंगे ना, धनिया पत्ती का जो पेस्ट से जो मसाले बनाए थे उससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। इसीलिए उसके बाद आपको लेनी है एक मोटे तले की कढ़ाई। ये देखिए, मैंने मोटे तले की कढ़ाई ली है और अच्छी तरह से सबसे पहले गर्म करना पड़ेगा। जब भी आप मछली की रेसिपी बनाए, फ्राई करना है तो अच्छी तरह से तेल को गर्म करना पड़ेगा और कढ़ाई को भी सबसे पहले अच्छी तरह से गर्म करना पड़ेगा।
उसके बाद मैंने डाल दिया आधा चम्मच के करीब काले सरसों का पेस्ट। उसके बाद मैंने मसाले को डाल दिया। ये देखिए मसाले को मैंने डाल दिया है और अच्छी तरह से मैं भून रही हूँ। अब आप सोच रहे होंगे कि बिना मछली फ्राई किए हुए ये कैसे बना रही है, तो अभी मैं मछली भी फ्राई करने वाली हूँ। एक साइड हमारे मसाले पकेंगे और एक साइड आपको मछली फ्राई कर लेनी है, क्योंकि मसाले में लगने वाला है टाइम, क्योंकि ये कच्ची जितने भी धनिया पत्ती वगैरह डाले हैं ना, बिल्कुल ही कच्चापन है। तो बिल्कुल ही गैस की फ्लेम कम कर देंगे और इस मसाले को आपको भूनना है। तब तक मैं इधर मछली भी फ्राई कर लेती हूँ। तो ये देखिए अच्छी तरह से सरसों तेल में अगर मछली बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो सरसों तेल को अच्छी तरह से गर्म करना है, उसके बाद आपको मछली के पीसेस को डाल देना है। हल्के से आपको मसाले लगाने हैं और अच्छी तरह से पीसेस को डाल देना, जैसे मैं डाल रही हूँ। ये देखिए आपको देख रहे हैं, बस इसी तरह आपको जितना अच्छी तरह से कढ़ाई में आ सके उतना आपको डाल देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, अच्छी तरह से एक साइड पकने देना है और इधर मेरे मसाले भी अच्छी तरह से कुक हो रहे हैं और एक साइड जैसे ही अच्छी तरह से पक जाएंगे, थोड़ा सा मछली का जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, अच्छी तरह से पलट देना है। ये देखिए अच्छी तरह से पलट देना है, बिल्कुल ही क्रिस्पी करके अच्छी तरह से भून लेना है। अब ये देखिए मसाले भी अच्छी तरह से भून चुके हैं। स्वाद अनुसार मैंने नमक डाल दिया फिर से और अच्छी तरह से आपको लगातार चलाते रहना है। ये देखिए मसाले को भूनना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इसमें कच्चापन फ्लेवर है मिर्ची का, लहसुन का और जो धनिया पत्ती है उसका पूरा ख़त्म करना है। और जो टेस्ट इसकी जो ग्रेवी बनेगी बहुत ही कमाल की बनती है। तो सबसे पहले अच्छी तरह से भूनना पड़ेगा मसाले। आपको पहचानने में दिक्कत हो रही है कि अभी तक मसाले हमारे भून पाए हैं या नहीं है, तो ये देखिए जालीदार आपके मसाले हो जाएंगे, तो समझ लीजिए आपके मसाले परफेक्टली कुक हो चुके हैं। फिर से मैंने लिया है आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। ये देखिए अगर आप बड़े चम्मच का इस्तेमाल करें तो आधा से एक चम्मच छोटे चम्मच से आप डाल सकते हैं। डेढ़ चम्मच के करीब आप हल्दी पाउडर डालना है। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाला है। नॉर्मल वाले जो चम्मच होते हैं उससे अगर ले रहे हैं तो आधा चम्मच के करीब काली मिर्च लेना है। स्वाद के अनुसार लाल मिर्च को आपको डाल देना है, अगर आप जितना तीखा खाना चाहते हैं उसके हिसाब से। और फिर लगातार आपको चला चला के अच्छी तरह से आपको पाउडर वाले मसाले भी भूनने पड़ेंगे। बहुत ही टेस्टी वाली ये ग्रेवी बनती है और ये बिहार की बहुत ही फेमस वाली रेसिपी है। सरसों वाले मछली अगर कभी भी आपने नहीं ट्राई किया, हमेशा प्याज डाल के बनाते हैं, तो एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। तो ये देखिए सभी चीज़ को डालने के बाद मैंने डाल दिया है थोड़ा सा कलर उठाने के लिए काश्मीरी लाल मिर्च। पूरी तरह ऑप्शन है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, अगर अच्छा कलर चाहते हैं तो, और नहीं चाहते हैं तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं, स्वाद में कोई भी फर्क नहीं आने वाला है। और ये देखिए लगातार आपको चला चला के भून लेना है। और हाँ, अगर काश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल करते हैं तो आपको लास्ट में डालना, अगर शुरू में डालेंगे तो मसाले हमारे काले हो जाते हैं, ये बात का आपको ध्यान रखना है। और ये देखिए मछली अच्छी तरह से भून चुकी है, बस इसे पलट वलट के अच्छी तरह से सेट कर लेना है। और आधे मछली का मैंने इस्तेमाल किया, आधा किलो मछली का मैंने इस्तेमाल किया है और आधा किलो मैं इसी तरह फ्राई करके ही रखने वाली हूँ। तो ये देखिए अच्छी तरह से फिर से कढ़ाई जैसे ही गर्म हो जाएगी ना अच्छी तरह से, उसके बाद ही आपको मछली को डालना है, तभी ये मछली में अच्छा सा टेस्ट आता है और अच्छी तरह से भून पाते हैं। नहीं तो क्या होगा, अगर कच्चे में डालेंगे ना तो बिल्कुल ही चिपक जाते हैं, अच्छी तरह से बन नहीं पाएंगे। और ये देखिए मैंने पानी डाल दिया है, मछली वगैरह भी कुछ भी नहीं डालना है। एक उबाला आने तक आपको अभी इंतजार करना है ताकि जितना भी कच्चापन फ्लेवर है ये ग्रेवी में सभी खत्म हो जाए। तो ये देखिए अच्छी तरह से मसाले को मिक्स कर देना है। आप चाहे तो कवर लगा के अभी ही पका सकते हैं, अगर मछली डाल दी उसके बाद इसमें कवर नहीं लगाया जाता है। तो देखिए कवर लगाने से क्या हो गया, जल्दी उबल गए हैं। आपको जितनी ग्रेवी पतली रखनी है, गाढ़ी रखनी है, अपने हिसाब से देख सकते हैं।
और ये देखिए ग्रेवी हमारी तैयार हो चुकी है। गैस की फ्लेम थोड़ी सी लो कर देनी है और जितने मछली के पीसेस है सबको डाल देने हैं। और मछली के पीसेस डालने के बाद एक ही उबाला आने देना है, ज़्यादा उबालना नहीं है, नहीं तो पूरा टेस्ट इसका बेकार हो जाता है। इसलिए ये सब छोटी छोटी बातों से अगर आप ध्यान देंगे तो आपकी भी मछली बहुत ही टेस्टी बनेगी। और मैंने बहुत सारी डिफरेंट टाइप की मछली की रेसिपी बताई है, जाकर मेरे चैनल में देख सकते हैं। अगर आप फ्राई वाले शौकीन हैं तो फ्राई को भी कैसे भुना जाता है बिल्कुल ही अलग तरीके से, उसकी भी मैं रेसिपी डाल रखी हूँ, आप जाके देख सकते हैं। टेस्ट बढ़ाने के लिए अगर धनिया पत्ती है तो डाल सकते हैं। और ये देखिए, अगर आपको थोड़े से गाढ़े ग्रेवी पसंद है तो आपको थोड़े से गाढ़े उतारना है। अगर आप थोड़े से पतले वाले पसंद करते हैं इस तरह से, तो इस तरह से उतार देना है। ये देखिए, और क्या करना है, अच्छी तरह से आपको निकालना है। आप देख सकते हैं होटल से बिल्कुल भी कम नहीं लगेगी। और इसकी जो ग्रेवी का जो टेस्ट है ना, बिल्कुल बदलते मौसम के साथ बिल्कुल ही परफेक्ट बनती है। तो कैसी लगी ये रेसिपी, ये हमें आप ज़रूर बताएं। सिर्फ दस रुपये खर्च करके होटल जैसी पनीर कैसे बनाएं, अगर आप ये जानना चाहते हैं ना तो इस वीडियो को पूरा देखिए। घर के ही मसालों से आज मैं इस रेसिपी को बताने वाली हूँ और सिर्फ दस रुपये खर्च करके इस रेसिपी को टेस्टी बनाने वाले हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको लेने हैं सौ रुपये के मैंने पनीर लिए हैं, एक शिमला मिर्च को कट कर लिया है और एक टमाटर को कट कर लिया है और ये है लहसुन। ये देखिए लहसुन मैंने डाल दिया है। तीन डेढ़ इंच के करीब मैंने अदरक का इस्तेमाल किया। छोटे छोटे टुकड़े में कट करके डालेंगे तो अच्छी तरह से आप पीस के आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। दो मैंने डाल दिए हैं टमाटर को। ये देखिए मीडियम साइज़ के टमाटर थे, मैंने उसका इस्तेमाल किया है। और टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने इस्तेमाल किया है पनीर। पनीर के छोटे से टुकड़े का इस्तेमाल किया है और ये दो दस रुपये की चीज़ है, इससे ये बन जाएंगे बहुत ही टेस्टी। तो इसे आपको डाल देना है और अच्छी तरह से चला के पीस लेना। पानी वगैरह कुछ नहीं करना है ऐड, क्योंकि टमाटर में भी पानी रहते हैं। और ये देखिए दस रुपये के ही काजू से आप इस रेसिपी को बहुत ही टेस्टी बना सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने पीस लिया है। अब इसमें मैंने क्या क्या ऐड किया है जिस जिससे इस पनीर का टेस्ट बढ़ जाने वाला है और कैसे मैंने इसे भूना है जिससे इसका टेस्ट बिल्कुल ही होटल के पनीर जैसा होने वाला है। तो ये देखिए प्याज का आपको क्या करना है, छिलके इस तरह से निकाल लेने हैं और एक मैंने यूज किया है शिमला मिर्च। और शिमला मिर्च का कैसे इस्तेमाल करना है, प्याज को कैसे डालना है, अब मैं पूरी जानकारी देने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैंने सरसों तेल को लिया है। सरसों तेल को गर्म करके अच्छी तरह से आपको सेट कर लेना है। उसके बाद सारे पनीर के टुकड़े को अच्छी तरह से कट करना है और इसमें डाल देना है। ये देखिए सौ रुपये के मेरे पास पनीर थे, सौ रुपये का पनीर को मैंने अच्छी तरह से हल्का सा आपको कोटेड सेलो फ्राई करना है। ये देखिए हल्का सा आपको सेकना है और सभी पनीर को आपको निकाल लेना है ताकि इसमें जितना भी कच्चापन फ्लेवर है हट जाए। और ये देखिए ये बचे हुए तेल का ही इस्तेमाल करने वाले हैं, इसमें और थोड़ा सा तेल ऐड करने वाले हैं। आप चाहे तो इस रेसिपी को पूरी तरह से रिफाइंड तेल में भी बना सकते हैं, आपकी मर्जी है। और एक बड़े साइज की मैंने प्याज ली है और उसे लंबे लंबे आकार में कट करके डाल दिया। ये देखिए अच्छी तरह से प्याज को आपको लगातार चला चला के भूनते रहना है ताकि ये जो रेसिपी है बिल्कुल ही टेस्टी बने। और आधे जो प्याज कट करे हैं ना उसका इस्तेमाल बिल्कुल ही बाद में करने वाले, जैसे होटल वाले करते हैं। तो एक चम्मच के करीब मैंने हल्दी का पाउडर डाल दिया है, एक चम्मच के करीब मैंने लाल मिर्ची का पाउडर डाला है, उसके बाद मैंने डाल दिया है जीरा का पाउडर। तो देखिए दो चम्मच के करीब मैंने जीरा का पाउडर डाल दिया है और डेढ़ चम्मच मैंने धनिया का पाउडर डाल दिया है। और उसके बाद आपको थोड़ी सा टेस्ट बढ़ाने के लिए काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये देखिए आधा चम्मच मैंने मिर्ची का पाउडर की मात्रा और बढ़ा दी है। अगर आपको मिर्ची थोड़ा सा कम पसंद है तो आप कम डाल सकते हैं, क्योंकि इसमें मैंने हरी मिर्च का भी अच्छी तरह से मैं अभी इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं तीखा आपको कितना रखना है। तो देखिए अच्छी तरह से मसाले को घोल लेना है। और हाँ, ये सब जितने भी प्रोसेस करेंगे ना, गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे। गर्म पानी में मसाले अच्छी तरह से फूल जाएंगे, उसके बाद हमको इस्तेमाल करना है। तो ये देखिए प्याज भी अच्छी तरह से भून चुके हैं। उसके बाद जो पेस्ट बनाए थे ना अच्छी तरह से, प्याज वगैरह जो टमाटर वगैरह पीस के बनाए थे, काजू वगैरह डाल के, उसका आपको इस्तेमाल करना है। और बिल्कुल भी अच्छी तरह से इसे भूनना है ताकि इसमें जितना भी कच्चापन फ्लेवर है सभी को सबसे पहले ख़त्म करना। पाउडर वाले मसाले तो डालेंगे, लेकिन सबसे पहले इसे आपको भूनना बहुत ही ज़रूरी है। बहुत ही टेस्टी वाली पनीर की ये सब्जी की रेसिपी बनती है। मैंने बहुत सारी अलग अलग डिफरेंट टाइप की सब्जी की रेसिपी मैं डाल रखी हूँ। पनीर कैसे बनाएं, पनीर मटर पनीर कैसे बनाते हैं, प्याज वाले पनीर कैसे बनाते हैं, या फिर सिंपल तरीके से पनीर कैसे बनाते हैं। ये होटल स्टाइल है। अगर आपको पसंद आती है तो एक लाइक अभी कर सकते हैं और इसी तरह की चैनल में देखने के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अब चलिए वो मसाला मैं डालने वाली हूँ जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। और साथ में होटल में एक चीज़ और डाली जाती है जिससे इसका जो कलर है ना बहुत ही परफेक्ट आता है। जी हाँ दोस्तों, कश्मीरी लाल मिर्च की बात मैं बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ। कश्मीरी लाल मिर्च मैं डालूंगी, लेकिन एक चीज़ और मैं डालने वाली हूँ जिससे इसका जो टेस्ट है बिल्कुल ही बैलेंस हो जाएगा और जो इसका टेस्ट है और जो कलर है वो बिल्कुल ही ज़्यादा अच्छा उभर के आता है। तो ये देखिए मसाले को सबसे पहले अच्छी तरह से भून लेना है, कच्चापन टेस्ट खत्म करना है। उसके बाद आपको डालना है स्वाद अनुसार नमक। जी हाँ दोस्तों, नमक डाल देना है। नमक डाल के भी वही प्रोसेस करना है, बिल्कुल ही कच्चापन फ्लेवर खत्म हो जाना चाहिए तब तक आपको डालना है। प्याज और जो शिमला मिर्च काटे हैं ना उसका भी इस्तेमाल करेंगे, लेकिन अभी नहीं। अभी इसमें क्या मैं ऐड करने वाली हूँ जो होटल वाले हमेशा करते हैं और जो हम लोग को पता भी नहीं होते हैं कि उसका इस्तेमाल हुआ जाता है। तो ये देखिए अच्छी तरह से मसाले को मैंने यूज कर लिया है, अच्छी तरह से भून लिया है। उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें शिमला मिर्च। उसके बाद आपको प्याज को भी डाल देना है। अभी ही इसी समय डालना है प्याज को, शिमला मिर्च को, दोनों को साथ में डाल के अच्छी तरह से इसे पका लेना है। अगर आप चाहे तो कवर करके भी पका सकते हैं, जल्दी पक जाएंगे। और ये क्या करना, अच्छी तरह से ये देखिए मैंने जैसे पकाया है बहुत ही अच्छी तरह से कोटेड हो चुके हैं और प्याज भी आधे पक चुके हैं और शिमला मिर्च भी पक चुका है। अब चलिए होटल वाले जो सीक्रेट ट्रिक का इस्तेमाल करते हैं अब मैं वो बताने वाली हूँ। तो इसमें मैंने डाला है टोमेटो सॉस। ये देखिए मैगी कंपनी के अगर आपके पास टोमेटो सॉस है तो उसको भी डाल सकते हैं, उससे ज़्यादा ही अच्छा सा टेस्ट आता है। और नहीं है तो नॉर्मल वाले जो सॉस होते हैं ना उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो डेढ़ चम्मच मैंने टोमेटो सॉस का इस्तेमाल किया है। और ये है इसका राज, ये देखिए किचन किंग मसाला। जी हाँ दोस्तों, छोटे पैकेट में भी आपको मिल जाएंगे, दस रुपये वाले पैकेट में भी, और नहीं है तो आप बड़े पैकेट से निकाले दो चम्मच और दोनों चम्मच को अच्छी तरह से इसे सेट कर लेना। ये देखिए दो चम्मच मैंने मसाले डाल दिए हैं। बहुत ही सीक्रेट ट्रिक है जिससे ये जो सब्जी है ना बहुत ही गजब की बनती है। कभी भी अगर इस तरह के सब्जी नहीं बनाए हैं तो ज़रूर बनाइएगा, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और मैंने बहुत सारे इस तरह की सिंपल और बिल्कुल ही ऑसम वाली ट्रिक अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में बहुत सारे मिलेगी।
आराम से आप जाके देख सकते हैं। नाश्ता भी अगर आपको थोड़ा सा टेस्टी बनाना है तो आप जाके मेरे चैनल में बहुत सारे मिलेंगे, देख सकते हैं। उसके बाद देखिए अच्छी तरह से भूनना है। उसके बाद मैंने पनीर को डाल दिया है। पनीर को डाल के गैस की फ्लेम बिल्कुल ही हाई रखनी है और अच्छी तरह से एक से दो मिनट भून लेना है। कश्मीरी लाल मिर्च है तो थोड़ा सा डाल सकते हैं, नहीं है तो उसके बिना भी बना सकते हैं। इससे क्या हो जाएगा, थोड़ा सा कलर अच्छा आता है और कोई बात नहीं होती। अगर कलर आपको अच्छा करना है तो आप इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। और ये देखिए कश्मीरी लाल मिर्च डाल के भी मैंने भून दिया है। और ये देखिए अभी से ही ये कितना टेस्टी लग रहा है। आप चाहे तो इस तरह भी आप इसे खा सकते हैं या फिर आप ग्रेवी वाली भी बना सकते हैं। तो मैं बनाने वाली हूँ ग्रेवी वाली, ताकि इससे रोटी और चावल आराम से खाया जा सके। तो ये देखिए प्याज अच्छी तरह से भून के हमारे तैयार हो चुके हैं और शिमला मिर्च की जो खुशबू है ना पूरे घर में फैलने वाली है। और हाँ, इस तरह की मैंने चिकन की मछली की रेसिपी डाल रखी है, नहीं देखी है तो जाके देखिए। और हाँ, जब भी ग्रेवी बनाएंगे ना तो आपको गर्म पानी का इस्तेमाल करना। गर्म पानी डालेंगे तो बहुत ही रंग उभर के आता है। तो कुछ कुछ छोटी छोटी बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपकी पनीर है ना बहुत ही टेस्टी बनेगी। और ये देखिए मैंने कवर कर दिया है। गैस की फ्लेम बिल्कुल ही लो रख देनी है। उसके बाद आपको पकाना है। जितना आपको ग्रेवी रखना है, कम रखना है, ज़्यादा रखना है, आप देख सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी वाली आपकी पनीर की सब्जी तैयार हो चुकी है। तो कैसी लगी आज की हमारी ये पनीर बनाने का स्टाइल, ये हमें आप ज़रूर बताइएगा। और ये रेसिपी अगर पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये देखिए अच्छी तरह से उसके ऊपर आपको डाल देने हैं हरी मिर्च और उसके बाद मैंने डाल दिया है धनिया पत्ती से। बहुत ही टेस्टी वाली बिल्कुल ही ऑसम रेसिपी पनीर की आपकी ये लीजिए तैयार हो चुकी है। अगर आपको पसंद आती है तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट रेसिपी में। इसे आप चावल के साथ, रोटी के साथ, जिसके साथ आप खाना चाहें ना, आराम से आप इसे सर्व कर सकते हैं।
चिकन दो तरह के होते हैं, एक पोल्ट्री चिकन, एक देसी चिकन। लेकिन आज मैं आपको पोल्ट्री चिकन की रेसिपी बताऊंगी, लेकिन इसकी जो रेसिपी है ना बिल्कुल ही देसी चिकन और मटन से बिल्कुल ही कंपेयर करेंगे तो बिल्कुल भी कम नहीं लगने वाली है। तो आज चलिए शुरू करते हैं। अगर आपके भी चिकन पोल्ट्री वाले कागज़ के जैसे टेस्ट लेस बनता है, बिल्कुल ही स्वाद नहीं आता है ना, तो इन तरीकों से बनाइए, सारी शिकायतें आपकी ख़त्म हो जाने वाली है। तो सबसे पहले मैंने लिए हैं पाँच चम्मच धनिया। ये देखिए नॉर्मल वाले चम्मच है, भर के मैंने अच्छी तरह से धनिया ले लिए। तवे को अच्छी तरह से गर्म किया है और चार सूखी वाली लाल मिर्ची ले ली है। बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। हमेशा आप मिर्ची पाउडर डाल के बनाते होंगे, लेकिन एक बार सूखी वाली लाल मिर्च जरूर डालिए। चार चम्मच मैंने डाल दिया है ज़ीरा। ये देखिए चार चम्मच मैंने जीरा डाल दिया है और पाँच चम्मच मैंने धनिया डाल दिए हैं। और उसके बाद आपको डालने हैं चक्री, थोड़ी सी दालचीनी। ये देखिए घर के ही मसालों से बहुत ही टेस्टी बनाने वाली हूँ मैं। तो चार से पाँच मैंने लौंग डाल दिया है। ये ज़रूरी मसाले हैं जो आपको डालने ही है। तीन मैंने डाल दिए हैं इलायची, तीन से चार आपको इलायची डालने हैं। और ये देखिए मैंने डाले हैं जटामासी, ये थोड़े से जटा जैसे होते हैं, अगर है तो ज़रूर डालिएगा। और थोड़ी सी मैंने डाल दी है जावित्री। सभी मसाले को अच्छी तरह से एक से दो मिनट पट-पट की आवाज़ जब तक आ जाए जब तक आपको भून लेने। बहुत ही टेस्टी वाले मसाले बनते हैं। अगर कभी भी आपके चिकन में वो टेस्टी नहीं आ पाता है ना तो इस तरीके से बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो देखिए एक से दो मिनट कपड़े की मदद से
अच्छी तरह से दबा दबा के मसाले को भून लेना है। उसके बाद आपको लेने हैं लहसुन। तो ये देखिए दो कली मैंने लहसुन के गांठ के लिए है और अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर दिया है।
आप चाहे तो थोड़े से लहसुन की मात्रा कम कर सकते हैं अगर ज़्यादा फ्लेवर नहीं पसंद है तो, बहुत ही कम ही करना पड़ेगा। और ये देखिए तीन पाव मेरे चिकन है, तीन पाव मैंने चिकन लिए हैं और पीसेस को बिल्कुल ही बड़े-बड़े मैंने कट करवा के रख लिए हैं। छोटा नहीं करवाना है क्योंकि छोटा करने से क्या हो जाएगा, भूनने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। तो जितने भी पीसेस हैं सब सारे बड़े हैं। और ये देखिए जितने मैंने प्याज लिए हैं, प्याज कितना लिया आप देख सकते हैं, लगभग डेढ़ पाव के करीब मेरे पास प्याज है और तीन पाव चिकन है। फिर लेना है आपको सरसों का तेल। सरसों का तेल इतना लेना है जिसमें प्याज और चिकन अच्छी तरह से भून के तैयार हो जाए। वैसे भी चिकन मटन में थोड़े से प्याज और तेल वो ज़्यादा ही जाते हैं। तो तेल को अच्छी तरह से गर्म करना है। तेज़पत्ता है तो यही समय डाल सकते हैं, नहीं है तो डायरेक्ट प्याज डाल दीजिए और प्याज डाल को लगातार आपको चलाते रहना। प्याज को ज़्यादा क्रिस्पी नहीं करना है। बिल्कुल ही अलग प्रोसेस से मैं इस रेसिपी को बता रही हूँ। कई बार आपने चिकन की रेसिपी बनाई होगी, लेकिन अगर मेरे तरीके से इस चिकन को बना लिए ना तो हर जितनी भी आपने तरीके आजमाए होंगे ना सारे फीके लगने वाले हैं। तो देखिए हल्का सा मैंने प्याज को ब्राउन कर लिया, ज़्यादा नहीं किया है। प्याज के जितने भी एक्स्ट्रा पानी थे सभी खत्म हो चुके हैं, तब तक आपको भून लेना है। उसके बाद क्या करना है, आप चलिए मैं वो बताने वाली हूँ। तो उसके बाद आपको डाल देने हैं चिकन को। तो चिकन देखिए बड़े बड़े पीसेस में है, दो पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। और हाँ, जब भी चिकन धोए ना तो तुरंत ही आपको पानी से निकाल लेना, तुरंत ही वॉश करना है, तुरंत ही निकाल लेना है, ज़्यादा देर इसे पानी में नहीं छोड़ना है। कुछ कुछ गलतियाँ करते हैं जिससे आपके चिकन है ना बहुत ही फीके बनते हैं, तो ये सब गलतियाँ नहीं करनी है। और पूरा अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप कभी भी गलती नहीं करेंगे और आपकी हर बार चिकन की रेसिपी इसी तरह बिल्कुल ही टेस्टी बनेगी। वैसे मैंने मछली की भी रेसिपी डाली है, चंपारण वाली हांडी स्टाइल मीट की भी रेसिपी डाल रखी है, नहीं देखी है तो जाके देख सकते हैं। और ये देखिए यही बीच आपको क्या करना है, गैस की फ्लेम बिल्कुल ही हाई करना है और कवर करके इसे अच्छी तरह से पकाते रहना है। ये देखिए कवर किया है और जितने भी एक्स्ट्रा पानी है अभी ही आपको कवर कर करके अच्छी तरह से पकाना है। गैस की फ्लेम अभी हाई रहेगी, कम नहीं करना है। कम करेंगे तो क्या हो जाएगा, जो महक होती है चिकन में पूरे अच्छी तरह से क्या हो जाएंगे, अच्छी तरह से महक पूरी सब्जी में आ जाने वाली है। इसीलिए जब भी चिकन को पकाएं तो गैस की फ्लेम हाई करके पकाएं। स्वाद अनुसार नमक अभी ही मैंने डाल दिया, आप देख सकते हैं बिल्कुल ही प्रोसेस इसका अलग होने वाला है। इसीलिए मैं कह रही हूँ अगर जैसे मैंने बनाया है उसी तरह बनाइएगा। स्वाद अनुसार नमक डालने के बाद मैंने डाल दिया है डेढ़ चम्मच के करीब हल्दी का पाउडर। ये देखिए डेढ़ चम्मच के करीब आपको हल्दी पाउडर डालना है और फिर आपको भून लेना है। देखिए पीसेस वगैरह कुछ भी नहीं कट किए हैं और आप देख सकते हैं कि इसका कलर थोड़ा सा चिकन का आपको चेंज लग रहा होगा। बस इसी स्टेज में आपको अभी लगातार भूनते रहना। ये देखिए जैसे जैसे आप भूनेंगे ना नमक और हल्दी लगा के इसका टेस्ट बिल्कुल ही बढ़ जाएगा। और हाँ, एक चीज़ मैंने और डाली है, आधा चम्मच कम से कम आपको काली मिर्च का पाउडर डालना है, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। वैसे तो आप मसाले के साथ भी इसे ले सकते हैं, लेकिन अगर अभी डाल के भूनेंगे ना तो इसका जो फ्लेवर है बिल्कुल ही बदल जाता है। तो आधा चम्मच मैंने काली मिर्च का पाउडर भी डाल दिया है, नमक भी डाल दिए हैं, हल्दी भी डाल दिए हैं और अच्छी तरह से चला के भून लेना है। उसके बाद ये देखिए मसाले हैं, मसाले को आपको डाल देना है, पानी वगैरह बिल्कुल भी अभी नहीं डालना है और यही मसाले में आपको भूनना है।
मसालों में अच्छी तरह से कोटिंग करनी चाहिए और गैस की फ्लेम बिल्कुल ही हाई अभी रखनी है। और ये देखिए जैसे जैसे मसाले भूनेंगे ना, इसमें अच्छी तरह से कोट हो जाएँगे और अच्छी तरह से इसे भून के तैयार कर लेना है। और हाँ, इस तरह के और भी चिकन की रेसिपी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में बहुत सारी है, बिल्कुल ही अलग अलग वैरायटी की मैंने चिकन की रेसिपी डाल रखी है। अगर आपके भी चिकन में टेस्ट नहीं आ पाता है या फिर मटन टेस्टी नहीं बनते हैं ना, तो वो भी रेसिपी जाकर देख सकते हैं। और मछली स्पेशल बहुत सारी रेसिपी मेरे वीडियो में मिल जाएगी। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने कवर लगाना है और दो से तीन मिनट इसे कवर करके भूनना है ताकि हमें एक्स्ट्रा पानी ज़रूरत ना पड़े और बहुत ही कम पानी का इस्तेमाल करके इस टेस्टी चिकन को बनाया जा सके। तो ये देखिए अच्छी तरह से लगातार आप जैसे जैसे चलाएँगे ना, वैसे वैसे अच्छी तरह से मसाले को कोट करना है। और ये देखिए फिर से मैंने कवर लगा दिया है और यही प्रोसेस कर करके आपको कम से कम 40 से 45 मिनट लग जाएँगे। उसके बाद लेना है टेस्ट बढ़ाने के लिए अदरक। जी हाँ दोस्तों, चिकन बनाए और अदरक ना डाले तो वो टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आ पाता है। तो मैंने अदरक ले लिया है। ये देखिए इतने बड़े अदरक को मैंने अच्छी तरह से कद्दूकस कर लिया है और इसमें मैंने डाल दिए हैं दो हरी मिर्च। अच्छी तरह से छोटे छोटे कट करना है और उसके बाद आपको चिकन में डाल देना है। बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। अदरक अगर बाद में डालेंगे ना तो बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे और जो टेस्ट है बिल्कुल ही ज़्यादा चिकन का बढ़ जाता है। तो छोटी छोटी ये सब ट्रिक है जो हमेशा तो हम लोग अदरक मिर्ची सब चीज़ डालते हैं, लेकिन डालने का तरीका अलग होता है। तो ये देखिए सभी चिकन बन गए हैं अच्छी तरह से, लगभग भून चुके हैं। उसके बाद मैंने अदरक और हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। उसके बाद अच्छी तरह से मिलाना है और फिर से कवर करके लगभग इसे 45 मिनट तक यही प्रोसेस में आपको भून लेना है चिकन। चिकन जैसे जैसे भूनेंगे इसका टेस्ट बिल्कुल ही अच्छा सा होने लगेगा और कलर कलर भी अच्छी तरह से उभर के आएगा। कलर अगर अच्छा नहीं आता है या फिर आप कम मिर्ची का इस्तेमाल करते हैं तो वो भी मैं तरीका बताने वाली हूँ जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा और कलर भी परफेक्ट आएगा और जो टेस्ट है वो भी ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो अब कैसे मैंने इसे ऐड किया है और क्या क्या चीज़ अभी और भी डालने वाली हूँ जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाने वाला है। तो ये देखिए कलर आप देख सकते हैं, कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है। अगर कलर आपके अच्छे नहीं आते हैं तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च लेना है और इसे आपको डाल देना है। इससे क्या हो जाएगा, बेहतरीन बिल्कुल ही रेडिश कलर आएगा। और अगर आप कलर नहीं पसंद करते तो इसी तरह आप बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे और भी मैं टेस्टी बनाने वाली हूँ तो पाँच से दस रुपये में आराम से आपको मार्केट में मिल जाएँगी, आपको ज़्यादा लाने की ज़रूरत नहीं है। तो वो भी मसाले आपको लाने हैं। तो कौन से मसाले हैं जिससे इसका जो फ्लेवर है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। ये तो हो गए चिकन, ये आप चाहे तो इस तरह भी बना सकते हैं, लेकिन एक मसाले डालेंगे ना तो उसका जो टेस्ट है बहुत ही हाई लेवल हो जाता है। तो वो है आपके चिकन मसाले। ये देखिए दस रुपये के पैकेट में भी मिल जाएँगे या फिर आप बड़े वाले पैकेट का भी इस्तेमाल कुछ कुछ रेसिपी में कर सकते हैं। तो दो से ढाई चम्मच मैंने ले लिए हैं ये चिकन के मसाले और फिर मैंने इसमें मिक्स कर दिया है। मसाले वगैरह जो घर में बनाए थे ना वो सभी पहले भून लेने हैं, उसके बाद आपको लास्ट में डालना है। अगर शुरू में डाल के भून देंगे तो वो टेस्ट नहीं आ पाता है, इसीलिए कुछ कुछ मैंने हमेशा कहा है कि बातों को ध्यान रख के अगर चिकन बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने चिकन के मसाले को मिला दिया है और जो कश्मीरी लाल मिर्च मैंने कहा था मैंने उसे भी अच्छी तरह से डाल दिया है। इसे और भी मैं टेस्टी बनाने वाली हूँ। वैसे तो चिकन में क्या हो जाता है कि टमाटर नहीं पड़ते, लेकिन अगर आप चाहे तो इसमें टमाटर डालेंगे ना तो बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। बिल्कुल जो ग्रेवी है, ग्रेवी जो टेक्सचर होता है वो बहुत ही गजब का आता है।
तो आप चाहे तो इसमें छोटे छोटे कट करके आप टमाटर भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने डाल दिया है। टमाटर को भी छोटे छोटे आकार में मैंने कट कर लिया है। हाँ, टमाटर की आपको मात्रा थोड़ी सी कम रखनी पड़ेगी। उसके बाद आपको अच्छी तरह से कवर करके इसे भून लेना है। और हाँ, अच्छी तरह से जितने भी अच्छी तरह से भून गए हैं, आप एक पीस दबा के देखें, अगर अच्छी तरह से पक गए हैं तो आप इसे निकाल सकते हैं। और थोड़ी सी आपको गर्म पानी इसमें यूज करना है। गर्म पानी यूज करेंगे तो ग्रेवी आपकी बहुत ही अच्छी से जो इसका रंग होता है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो देखिए जितना आपको सूखा निकालना है अभी सूखा ही निकाल लीजिए। दोनों रेसिपी आप इसी से बना सकते हैं। ग्रेवी वाले भी बनाएंगे ना तो कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। तो जितना आपको निकालना है निकाल लीजिए। उसके बाद इसमें अच्छी तरह से आपको पानी ऐड कर देना है और बिल्कुल गैस की फ्लेम लो कर देनी है। देखिए पानी ऐड कर दिया है और गैस की फ्लेम बिल्कुल ही लो कर देनी है और अच्छी तरह से इसे पाँच मिनट के लिए कुक कर लेना है। धनिया पत्ती है तो धनिया पत्ती डाल सकते हैं। बहुत ही टेस्टी वाली ये चिकन की रेसिपी बन के तैयार हो चुकी है। अगर एक बार मेरे तरीके से बना लेंगे ना तो सारे तरीके आपको फेल लगेंगे और कोई भी आप कोई भी चिकन की रेसिपी खा ले, किसी के हाथ के भी खा ले, लेकिन आपको पसंद नहीं आने वाले हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से इसका कलर देखिए, टेक्सचर देखिए कितना ज़बरदस्त बना है। तो I hope, उम्मीद करती हूँ कि आप भी इसी तरह की चिकन की रेसिपी हमेशा बना के तैयार करेंगे। और ये रेसिपी अगर पसंद आती है तो एक लाइक अभी कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।